हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक इस तरह की जो मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो कि आप अपनी भेड़ बकरियों को मरने से बचा सकते हैं। कहने का मतलब है कि जिस तरह की मैं आपको सिम्टम्स बताऊंगा उस तरह के यदि सिम्टम्स यदि आपकी भेड़ बकरियों में हो जाते हैं और उस सिम्टम्स की वजह से आपकी भेड़ बकरियों में कई भेड़ बकरियों की जान भी जाती है, यदि आप समय पर यदि आप उस तरह की दवा यदि आप अपने भेड़ बकरियों को दे देंगे तो आप उसकी जान बचा सकते हैं। यदि जैसे देखा होगा कि आपकी भेड़ बकरियों में नाक से गाढ़ा डिस्चार्ज आता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, भेड़ बकरियों में सांस लेने में तकलीफ आती है और बहुत ज़्यादा तड़प तड़प के कई बार इस तरह की दिक्कत हो जाती है कि सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है और वहाँ पर यदि पशु चिकित्सक नहीं पूछ पाता है तो कई बार बकरियों की जान भी चली जाती है। तो उसके तौर पर किस तरह की दवा का प्रयोग करना चाहिए उसके बारे में आज की वीडियो के अंदर बताया जाएगा। जितने भी जो भेड़ पालक या बकरी पालक इस वीडियो को देख रहे हैं या पहली बार आप इस चैनल पर आए हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबा लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही सही और सटीक जानकारी आपको दी जाती है किसी भी मेडिसिन हो, किसी भी तरह के पशुओं। यदि देखो, यदि आपकी भेड़ बकरियों में सांस से संबंधित कोई भी दिक्कत है, चाहे उसमें Pneumonia हो या यदि आपकी बकरियों में रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो यानी श्वास नली में कोई इन्फेक्शन हो, या अदर यदि आपकी बकरियों में इन्फेक्शन हो गया है उसकी वजह से, या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है उसकी वजह से, तब आपकी बकरियों में दिक्कत हो जाती है। यह रही बात यदि आपकी बकरियां नाक से बहुत ही तरह का गाढ़ा डिस्चार्ज डाल रही हैं, बहुत ज़्यादा डाल रही हैं और कई दिनों से डाल रही हैं, तो भी आप उस तरह की दवा का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि वह एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। रही बात यदि आपको कोई भी एंटीबायोटिक मेडिसिन या टेबलेट यदि आप जब भी दे दें तो आपके पास यदि नज़दीक यदि पशु चिकित्सक है तो उसकी सलाह भी ले लेनी चाहिए कि इस तरह की साल्ट की दवा हम दे सकते हैं क्या, हमारी भेड़ बकरियों में इस तरह की यदि दिक्कत हो गई है, क्योंकि जो जिस तरह के सिम्टम्स होते हैं उसी के अनुरूप ये दवा दी जाती है। तो उस दवा के बारे में बता रहा हूँ, जो दवा है आपको दिख रही है जिस प्रकार से, ये है Floxy B H V H P L की, जो अदर कंपनी की भी आती हैं जिसके अंदर साल्ट होना चाहिए Levofloxacin Bromhexine Hydrochloride. इस तरह की यदि साल्ट की जो स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इस साल्ट की यदि आपको मेडिसिन अदर कंपनी की भी मिले, इसकी नहीं मिल रही है तो कोई दिक्कत नहीं, और भी कंपनी की आती हैं उसकी मिले तो आप इसका प्रयोग आप अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं। इस तरह की यदि दिक्कत हो गई है तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपकी भेड़ बकरियों में मिलता है। और रही बात, आप अपनी भेड़ बकरियों को एक तरह का जीवन दान ही आप दे सकते हैं। जो इस तरह की एक बोतल आती है जिस तरह से सौ एम एल में आती है, जो एम आर पी आपको दिख रही होगी, महंगी ज़रूर आती हैं लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। रही बात इसकी डोज की, तो इसकी डोज होती है एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट ओरली, यानी आपको सीरिंज में भर करके आप ओरली मुंह के अंदर आपको दे देनी है।
यदि जिन भेड़ बकरियों का बॉडी वेट 50 के जी से तक है तो इसे आप तीन एम एल दे सकते हैं, या जिनका 20 के जी तक है तो उन्हें आप एक एम एल दे सकते हैं। और रही बात देना कितना दिन है, कंटिन्यूटी आप चार से पाँच दिन दे सकते हैं यदि आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की यदि दिक्कत है तो। रही बात छोटे हैं तो इन्हें आप इसकी डोज हाफ कर सकते हैं, यानी पॉइंट पाँच एम एल आप अपने छोटे को भी दे सकते हैं। यदि आप देंगे तो आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की यदि दिक्कत है तो उससे कंट्रोल हो जाएगा। रही बात इस साल्ट के बारे में, यदि मैं डिटेल से बताऊं तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। वैसे Levofloxacin के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। लेकिन यदि आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो इसका प्रयोग करेंगे तो सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रही बात आप अपनी भेड़ बकरियों को मरने से बचा सकते हैं। ये वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक या बकरी पालक है उनके साथ शेयर कर दें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।